Vibha Chibber television industry का एक जाना माना नाम है। विभा ने साल 2007 में film Chak De India से bollywood में डेब्यू किया था। उन्होंने Shah Rukh Khan के साथ स्क्रीन शेयर किया था। मिसेस कौशिक की पांच बहुएं फेम विभा ने एक हालिया इंटरव्यू में shahrukh संग काम करने का अनुभव शेयर किया है और बताया है कि एक बार एस आर के उन पर कॉफी फेंकने वाले थे। film Chak De India में Shah Rukh Khan ने एक महिला हॉकी टीम के कोच की भूमिका निभाई। film में विभा कृष्णाजी के रोल में दिखाई दी थी। एक हालिया इंटरव्यू में उन्होंने shahrukh की तारीफ की और उन्हें अच्छा इंसान बताया। राजश्री अनप्लग्ड को दिए इंटरव्यू में विभा ने कहा, shahrukh सर बात करने में बहुत अच्छे और विनम्र इंसान हैं। उन्हें पता था कि हम सब नए हैं, बहुत डरे हुए हैं और उन्हें इसका अनुभव भी था। एक एक्टर को एक एक्टर ही समझता है। उनके साथ काम करना एक अच्छा अनुभव था। मैंने कभी भी उनके जैसे को एक्टर के साथ काम नहीं किया। जब हम साथ में पहला सीन शूट कर रहे थे, मैं बहुत नर्वस थी, मेरा दिल तेजी से धड़क रहा था। विभा ने आगे बताया कि एक बार दोनों साथ में अपने अपने शूट के लिए रिहर्सल कर रहे थे। तभी shahrukh coffee पी रहे थे और अचानक उन्होंने अभिनेत्री पर कॉफी फेंकने का नाटक किया। इससे वो शॉक रह गई थी। बाद में दोनों जोर जोर से हंसने लगे। विभा ने बताया कि shahrukh ने ऐसा इसीलिए किया ताकि वो उनके साथ कंफर्टेबल हो जाए। बता दें कि विभा सपना बाबुल का, पीआर अंग्रेज जैसे कई सारे सीरियल्स में काम कर चुकी हैं।